ओम शांती, मीठे बच्चे, आज की मुरली, 28 सितंबर दो हजार चौबीस दिन शनिवार की संपूर्ण मुरली, मीठे बच्चे, जब तुम नंबरवार सतो प्रधान बनेंगे, तब यह नैचुरल कैलमिटीज वा विनाश का फोर्स बढ़ेगा और यह पुरानी दुनिया सम प्राप्थ होगी, प्रशना कौन सा पुरुशार्थ करने वालों को बाप का पूरा वर्सा प्राप्थ होता है, उत्तर पूरा वर्सा लेना है, तो पहले बाप को अपना वारिस बनाओ अर्थात जो कुछ तुम्हारे पास है, वह सब बाप पर बलिहार करो, बाप को अपन थोड़ी सी मानी, रोटी मिल जाएगी। ओम शांती। बच्चों को सिर्फ एक की याद में नहीं बैठना है। तीन की याद में बैठना है। भल एक ही है परंतु तुम जानते हो वह बाप भी है, शिक्षक भी है, सत्गुरु भी है। हम सब को वापिस ले जाने आये हैं, यह नई बात तुम ही समझते हो। बच्चे जानते हैं वह जो भक्ती सिखाते हैं, शास्त्र सुनाते हैं, वह सब हैं मनुष्य। इनको तो मनुष्य नहीं कहेंगे न। यह तो है निराकार, निराकार आत्माओं को बैठ पढ़ाते हैं। आत्मा शरीर द्वारा सुनती है। यह ज्यान बुद्धी में होना चाहिए। अभी तुम बेहत के बाप की याद में बैठे हो। बेहत के बाप ने कहा है, रुहानी बच्चों, मुझे याद करो तो पाप कट जाएं। यहां शास्त्र आदी की कोई बात नहीं। जानते हो बाप हमको राज्योग सिखला रहे हैं। कितना भारी टीचर है, उँचते उँच, तो पद भी उँचते उँच प्राप्त कराते हैं। जब तुम सतो प्रधान बन जाएंगे नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार तब फिर लड़ाई होगी। नैचुरल कैलेमिटीज भी होंगी। याद भी जरूर करना है। बुद्धी में सारा ज्यान भी होना चाहिए। सिर्फ एक ही बार पुरुशोत्तम संगमिक पर बाप आकर समझाते हैं नई दुनिया के लिए। छोटे बच्चे भी बाप को याद करते हैं। तुम तो समझदार हो, जानते हो बाप को याद करने से विकर्म विनाश होंगे और बाप से उच पद पाएंगे। यह भी जानते हो इन लक्षमी नारायन ने नई दुनिया में जो पद पाया है वह शिव बाबा से ही पाया है। यह लक्षमी नारायन ही फिर 84 का चक्र लगाकर अभी ब्रहमासर्स्वती बने हैं। यही फिर लक्षमी नारायन बनेंगे। अभी पुरुशार्थ कर रहे हैं। सृष्टी के आदी मध्य अंत का तुमको ज्यान है। अब तुम अंधश्रद्धा से देवताओं के आगे माथा नहीं जुकाएंगे। देवताओं के आगे मनुष्य जाकर अपने को पतित सिध करते हैं। कहते हैं आप सर्वगुन संपन्न हो। हम पापी विकारी हैं। कोई गुन नहीं है। तुम जिनकी महिमा गाते थे अभी तुम स्वयम बन रहे हो। कहते हैं बाबा यह शास्त्र आदी कब से पढ़ना शुरू हुआ है। बाप कहते हैं जब से रावन राज्य शुरू हुआ है। यह सब है भक्ती की सामगरी। तुम जब यहां बैठते हो तो बुद्धी में सारा ज्यान धारण होना चाहिए। यह संसकार आत्मा ले जाएगी। भक्ती के संसकार नहीं जाने हैं। भक्ती के संसकार वाले पुरानी दुनिया में मनुश्यों के पास ही जन्म लेंगे। यह भी जरूर है। तुम्हारी बुद्धी में यह ज्यान का चक्र चलना चाहिए। साथ साथ बाबा को भी याद करना है। बाबा हमारा बाप भी है। बाप को याद किया तो विकर्म विनाश होंगे। बाबा हमारा टीचर भी है तो पढ़ाई बुद्धी में आएगी और स्रिष्टी चक्र का ज्ञान बुद्धी में है जिससे तुम चक्रवर्ती राजा बनेंगे याद की यात्रा चल रही है ओम शांती भक्ति और ज्ञान बाप को कहा जाता है ज्ञान का सागर उनको भक्ति का सारा मालूम है भक्ति कब शुरू हुई कब पूरी होगी मनुश्यों को यह पता नहीं बाप ही आकर समझाते है सत्यूग में तुम देवी देवता विश्व के मालिक थे वहां भक्ति का नाम नहीं एक भी मंदिर नहीं था सब देवी देवता ही थे पीछे जब आधी दुनिया पुरानी होती है यानि 2500 वर्ष पूरे होते हैं अथवा त्रेता और द्वापर का संगम होता है तब रावण आता है संगम तो जरूर चाहिए त्रेता और द्वापर के संगम पर रावन आते हैं जबकि देवी देवता वाम मार्ग में गिरते हैं यह सिवाए तुम्हारे कोई नहीं जानते बाप भी आते हैं कलियुग अंत और सत्युग आदी के संगम पर और रावन आता है त्रेता और द्वापर के संगम पर अब उस संगम को कल्यानकारी नहीं कहेंगे उनको तो अकल्यानकारी ही कहेंगे बाप का ही नाम कल्यानकारी है द्वापर से अकल्यानकारी युग शुरू होता है बाप तो है चैतन्य बीजरू उनको सारे ज्ञाड की नौलेज है वह बीज भी अगर चैतन्य हो तो समझावे मेरे से यह ज़ाड ऐसे निकलता है परन्तु जड़ होने कारण बता नहीं सकता हम समझ सकते हैं कि बीज डालने से पहले ज़ाड छोटा सा निकलता है फिर बड़ा हो फल देना शुरू करता है परन्तु चैतन्य ही सब कुछ बता सकते हैं दुनिया में तो आजकल मनुष्य क्या-क्या करते रहते हैं इन्वेंशन निकालते रहते हैं चंद्रमा में जाने की कोशिश करते हैं यह सब बातें अभी तुम सुन रहे हो चंद्रमा तरफ कितना उचा लाखों माइल्स तक चले जाते हैं, जाच करने के लिए कि देखें चंद्रमा क्या चीज है समुद्र में कितना दूर तक जाते हैं, जाच करते हैं, परंतु अंत्पा नहीं सकते, पानी ही पानी है Aeroplane में उपर जाते हैं, उन्हों को petrol इतना डालना है, जो फिर वापिस भी आ सके आकाश बेहद है ना, सागर भी बेहद है जैसे यह बेहद का ग्यान सागर है, वहाई पानी का बेहद का सागर आकाश तत्व भी बेहद है धरती भी बेहद है, चलते जाओ सागर के नीचे फिर धर्ती है पहाड़ी किस पर खड़ी है? धर्ती पर फिर धर्ती को खोदते हैं तो पहाड निकलाता उसके नीचे फिर पानी भी निकलाता है सागर भी धर्नी पर है उसका कोई अंत नहीं पा सकते हैं कि कहा तक पानी है कहा तक धर्ती है परम्पिता पर्मात्मा जो बेहत का बाप है, उनके लिए बेंथ नहीं कहेंगे मनुष्य भल कहते हैं, इश्वर बेंथ है, माया भी बेंथ है परंतु तुम समझते हो, इश्वर तो बेंथ हो ही नहीं सकता बाकी यह आकाश बेंथ है यह पांच तत्व हैं, आकाश, वायू यह पांच तत्व तमो प्रधान बन जाते हैं आत्मा भी तमो प्रधान बनती है, फिर बाप आकर सतो प्रधान बनाते हैं कितनी छोटी आत्मा है, 84 जन्म भोगती है यह चक्र फिर्ता ही रहता है यह अनादी नाटक है, इनका अंत नहीं होता यह परंपरा से चला आता है कब से शुरू हुआ यह कहें तो फिर अंत भी हो बाकी यह बात समझानी है, कब से नई दुनिया शुरू होती है फिर पुरानी होती है यह पांच हजार वर्ष का चक्र है जो फिर्ता ही रहता है अभी तुम जानते हो बाकी उन्होंने तो धुक्का गपोडा लगा दिया है शास्त्रों में लिखा है कि सत्योग की आयू इतने लाखों वर्ष है तो मनुष्य सुनते सुनते उनको ही सच समझ लेते हैं यह पता नहीं पड़ता भगवान कब आकर अपना परिचय देंगे न जानने के कारण कह देते हैं कलियू की आयू 40,000 वर्ष अभी पड़ी है जब तक तुम न समझाओ अभी तुम निमित्थ हो समझाने के लिए कि कल 5,000 वर्ष का है न की लाखों वर्ष का है भक्ती मार्ग की कितनी सामगरी है, मनुष्यों को पैसा होता है तो फिर खर्चा करते हैं बाप कहते हैं मैं तुम को कितने पैसे देकर जाता हूं बेहत का बाप तो जरूर बेहत का वर्षा देंगे इससे सुख भी मिलता है, आयू भी बड़ी होती है बाप बच्चों को कहते हैं मेरे लाडले बच्चों आयुश्वान भव वहा तुम्हारी आयू 150 वर्ष रहती है, कभी काल नहीं खा सकता है बाप वर देते हैं, तुमको आयुश्वान बनाते हैं तुम अमर बनेंगे वहा कभी अकाले मृत्यू नहीं होगी वहां तुम बहुत सुखी रहते हो, इसलिए कहा जाता है सुखधां. आयू भी बड़ी होती, धन भी बहुत मिलता है, सुखी भी बहुत रहते हो। कंगाल से सिर्ताज बन जाते हैं. तुम्हारी बुद्धी में है, बाप आते हैं देवी देवता धर्म की स्थापना करने वह तो जरूर छोटा जाड़ होगा वहाँ है ही एक धर्म, एक राज्य, एक भाशा उसको ही कहा जाता है विश्व में शांती सारे विश्व में हम ही पाट धारी हैं यह दुनिया नहीं जानती अगर जानती हो तो बताए कब से हम पाट बजाते आये हैं अभी तुम बच्चों को बाप समझा रही हैं गीत में भी है ना, बाबा से जो मिलता है सो और कोई से नहीं मिलता सारी पृथवी, आस्मान, सारी विश्व की राजधानी दे देते हैं यह लक्ष मीनारायन विश्व के मालिक थे, फिर बाद में जो राजाएं आदी होते हैं, वह भारत के थे गायन भी है, जो बाबा देते हैं, वह और कोई दे न सके बाप ही आकर प्राप्ति कराते हैं तो यह सारा ज्ञान बुद्धी में रहना चाहिए जो कोई को भी समझा सको इतना समझने का है अब समझा कौन सकते हैं? जो बंधन मुक्त हो बाबा के पास जब कोई आते हैं तो बाबा पूछते हैं कितने बच्चे हैं? तो कहते पांच बच्चे अपने हैं और छठा बच्चा शिवबाबा है तो जरूर सबसे बड़ा बच्चा ठहराना शिवबाबा के बन गए तो फिर शिवबाबा अपना बच्चा बनाए विश्व का मालिक बना देते हैं बच्चे वारिस हो जाते हैं यह लक्ष्मी नारायन शिव बाबा के पूरे वारिस हैं। आगे जन्म में शिव बाबा को सब कुछ दे दिया। तो वर्सा जरूर बच्चों को मिलना चाहिए। बाबा ने कहा मुझे वारिस बनाओ फिर दूसरा कोई नहीं। कहते बाबा यह सब कुछ आपका है, आपका फ अर्जुन को विनाश भी दिखाया, तो चतुर्भुज भी दिखाया। अर्जुन कोई और तो नहीं है, इनको साक्षातकार हुआ। देखा, राजाय मिलती है, तो क्यों न शिव बाबा को वारिस बनाओ। वह फिर हमको वारिस बनाते हैं। यह सोदा तो बहुत अच्छा कभी कोई से कुछ पूछा नहीं। गुप्त सब कुछ दिया। इसको कहा जाता है गुप्त दान। किसको क्या पता, इन्हों को क्या हो गया। किन्हों ने समझा इनको वैराग्या आया, शायद सन्यासी बन गया। तो यह बच्चियां भी कहती हैं, पांच बच्चे तो इसने भी सब कुछ बाबा के आगे रख दिया, जिससे बहुतों की सर्विस हो। बाबा को देख सब को ख्याल आया, सब घर बार छोड भाग आये। वहां से ही हंगामा शुरू हुआ। घर बार छोडने की उन्होंने हिम्मत दिखाई। शास्त्रों में भी लिखा है, भठी बनी थी क्योंकि उन्हों को एकांत जरूर चाहिए। सिवाए बाब के और कोई याद न रहे। मित्रसंबंधियों आदी की भी याद न रहे क्योंकि आत्मा जो पतित बनी है, उनको पावन जरूर बनाना है। बाब कहते हैं, ग्रिहस्त व्यवहार में रहते पवित्र बनों। इस पर ही मुसीबत आती है। कहते थे यह स्त्री पुरूश के बीच में जगडा डालने वाला ज्यान है क्योंकि एक पवित्र बने, दूसरा न बने तो मारा मारी चल पड़े। इन सबने मारे खाई हैं क्योंकि अचानक नई बात हुई न। सब आश्चर्य खाने लगे, यह क्या हुआ जो इतने सब भागते हैं। मनुश्यों में समझ तो नहीं है। इतना कहते थे, कोई ताकत है। ऐसा तो कभी हुआ नहीं, जो अपना घरबार छोड भागे। ड्रामा में यह सब चरित्र शिव बाबा के हैं। कोई हाथ खाली भागे, यह भी खेल है। घरबार आदी सब छोड भागे, कुछ भी याद नहीं रहा। बाकी सिर्फ यह शरीर है, जिससे काम करना है। आत्मा को भी याद की यात्रा से पवित्र बनाना है, तब ही पवित्र आत्माएं वापिस जा सकती है। स्वर्ग में अपवित्र आत्मा तो जा न सके। काइदा नहीं। मुक्तिधाम में पवित्र ही चाहिए। पवित्र बनने में ही कितने विघन पड़ते हैं। आगे कोई सत्संद आदी में जाने के लिए रुकावट थोड़े ही होती थी। कहा भी चले जाते थे। यहाँ पवित्रता के कारण विघन पड़ते हैं। यह तो समझते हैं, पवित्र बनने बिगर वापिस घर जा न सकें। धर्मराज द्वारा मोचरे सजाएं, खाने पड़ेंगे। फिर थोड़ी मानी मिलेगी। मोचरा नहीं खाएंगे तो पद भी अच्छा मिलेगा। यह समझ की बात है। बाप कहते हैं, मीठे बच्चों, तुमको हमारे पास आना है। यह पुराना शरीर छोड़ पवित्र आत्मा बन आना है। फिर जब पांच तत्व सतोप्रधान नए हो जाएंगे, तब तुमको शरीर नए सतोप्रधान मिलेंगे। सारे उथल पाथल हो नए बन जाएंगे। जैसे बाबा इनमें आकर बैठते हैं, वैसे आत्मा बिगर कोई तकलीफ गर्भ महल में जाकर बैठेगी। फिर जब समय होता है, तो बाहर आ जाती है, तो जैसे बिजली चमक जाती है, क्योंकि आत्मा पवित्र है। यह सब द्रामा में नूध है। अच्छा, मीठे मीठे सिकील दे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का यादप्यार और गुड मॉर्निंग। रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते। धार्णा के लिए मुख्यसार। एक आत्मा को पावन बनाने के लिए एकांत की भठी में रहना है। एक बाप के सिवाए दूसरा कोई भी मित्रसंबंगी याद ना आए। दोग बुद्धी में सारा ज्यान रख, बंधन मुक्त बन दूसरों की सर्विस करनी है। बाप से सच्चा सौदा करना है। माया को वेलकम करने वाले उसके विक्राल रूप को देखकर घबराते नहीं। साक्षी होकर खेल देखने से मज़ा आता है क्योंकि माया का बाहर से शेर का रूप है लेकिन उसमें ताकत बिल्ली जितनी भी नहीं है। सिर्फ आप घबरा कर उसे बड़ा बना देते हो, क्या करूं, कैसे होगा। लेकिन यही पाठ याद रखो जो हो रहा है, वो अच्छा और जो होने वाला है, वो और अच्छा। साक्षी होकर खेल देखो तो माया जीक बन जाएंगे। स्लोगन जो सहनशील हैं, वह किसी के भावस्वभाव में जलते नहीं, व्यर्थ बातों को एक कान से सुन दूसरे से निकाल देते हैं।